नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका BRGK PEDIA में, जहां हम लाते हैं आपके लिए हेल्थ से जुड़ी नई और अनोखी जानकारियां। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे अद्भुत ड्रिंक की जो ना सिर्फ आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है बल्कि कई बीमारियों से भी राहत दिला सकता है। सोचिए, अगर एक साधारण सा पेय आपके शरीर के लिए ढाल बन जाए तो क्या ही बात है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं गुड़ और अदरक के पानी की। सर्दियों में तो यह ड्रिंक और भी फायदेमंद हो जाता है। तो आइए जानते हैं इस जादुई ड्रिंक के छह अनोखे फायदे और इसे बनाने का आसान तरीका। पहला फायदा, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। साथियों, सबसे पहले तो बात करते हैं इसके इम्यूनिटी बूस्ट करने वाले गुणों की। सर्दियों में हमारे शरीर को सबसे ज्यादा जरूरत होती है एक मजबूत इम्यूनिटी की, ताकि सर्दी, खांसी और फ्लू जैसी मौसमी बीमारियां हमारे करीब भी न आ सकें। गुड़ और अदरक में एंटीऑक्सीडेंट्स का भंडार होता है जो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। नियमित रूप से इसका सेवन करने से संक्रमण से लड़ने की ताकत मिलती है और आप सर्दियों का आनंद बिना किसी झंझट के उठा सकते हैं। दूसरा फायदा, दर्द से राहत देता है। अब आते हैं एक और शानदार फायदे पर, जो है दर्द से राहत। चाहे वो मासिक धर्म का दर्द हो, जोड़ों का दर्द हो या फिर माइग्रेन जैसी परेशानी, ये ड्रिंक आपके लिए एक चमत्कारी उपाय साबित हो सकता है। इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो दर्द को कम करने में मदद करते हैं। सोचिए, जब आपका शरीर दर्द से मुक्त हो तो हर दिन एक नया जोश और ताजगी महसूस होती है। तीसरा फायदा, सूजन से राहत दिलाता है। साथियों, हमारे शरीर में सूजन कई कारणों से हो सकती है, खान पान में गड़बड़ी, मौसम का असर या फिर किसी अन्य कारण से। गुड़ और अदरक का यह पानी सूजन से राहत दिलाने में बेहद कारगर है। इसमें सूजन रोधी गुण होते हैं जो शरीर की सूजन को धीरे धीरे कम करते हैं। अगर आप इसे रोजाना पिएं तो आपके शरीर में हल्कापन महसूस होगा और आप खुद को बेहतर महसूस करेंगे। चौथा फायदा, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है। अदरक और गुड़ में एंटीऑक्सीडेंट्स की भरपूर मात्रा होती है जो हमारे शरीर को कई खतरनाक बीमारियों से सुरक्षित रखने में मदद करते हैं। ये एंटीऑक्सीडेंट्स फ्री रेडिकल्स से लड़ते हैं, जिससे हमारी त्वचा स्वस्थ रहती है और उम्र बढ़ने के असर को धीमा कर सकते हैं। आपकी स्किन निखरी निखरी और जवान दिखेगी। पांचवा फायदा, सर्दी खांसी से राहत दिलाता है। सर्दियों में सर्दी खांसी तो जैसे सभी की कॉमन समस्या बन जाती है, है ना? लेकिन अब चिंता करने की जरूरत नहीं है। गुड़ और अदरक का पानी आपकी इस परेशानी का भी हल है। इसमें मौजूद एंटी इंफ्लेमेटरी गुण फेफड़ों की सूजन को कम करते हैं और बार बार होने वाली खांसी से राहत दिलाते हैं। अगर आप बार बार सर्दी खांसी से परेशान रहते हैं तो इस ड्रिंक को अपनी दिनचर्या में शामिल करें और देखिए कैसे आपको आराम मिलता है। छठा फायदा, शरीर की विषाक्तता को कम करता है। गुड़ और अदरक का ये अद्भुत मिश्रण हमारे शरीर के विषाक्त तत्वों को बाहर निकालने में भी मददगार साबित होता है। यह लिवर को डिटॉक्स करता है, खून की सफाई में सहायक होता है और शरीर को अंदर से ताजगी प्रदान करता है। खासकर जिन लोगों को खून की कमी की समस्या होती है, उनके लिए तो ये ड्रिंक एक वरदान के समान है। क्या पता यह छोटा सा बदलाव आपके जीवन में बड़ा अंतर ला सकता है। तो साथियों, ये थे गुड़ और अदरक के पानी के अनोखे फायदे। अब जानते हैं इसे बनाने का आसान तरीका। इसे बनाने के लिए ताजे अदरक को पानी में करीब 10 मिनट तक उबालें। इसके बाद इसमें अपने स्वाद के अनुसार गुड़ डालें। इस पानी को हल्का गर्म ही पिएं और लीजिए, आपका गुड़ और अदरक का पानी तैयार है। तो साथियों, ये थी गुड़ और अदरक के पानी के फायदों की पूरी जानकारी और इसे बनाने का तरीका। अगर आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि ऐसी ही और health tips आप तक पहुंचती रहें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और रोचक टॉपिक के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, खुश रहें और अपनी सेहत का ध्यान रखें। हम फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। नमस्कार।